अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कुवैत से सबसे पहली खबर दोस्तों आ रही है, six year old loses multiple finger. दोस्तों, एक छः साल की बच्ची बच्ची के साथ एक हादसा हुआ। हादसे की वजह से उन्होंने मल्टीपल फिंगर्स यानी बहुत सारे फिंगर्स को खो दिया है, यानी दोस्तों उनका फिंगर जो है वो कट चुका है। अब दोस्तों ये घटना बताई जा रही मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से रजिस्टर किया गया है। एक बच्ची के साथ एक दुर्घटना घटा जिसके वजह से उन्होंने अपने दो तीन उंगलियों को एक साथ खो दिया है। फिलहाल दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पे फोटो आप देख रहे हो दोस्तों, जिनको किस तरह से हाथ को बैंडेज बांधा गया है और उसका इलाज वगैरह हॉस्पिटल में किया जा रहा है। दोस्तों ये घटना घटी है किस तरह से उसके बारे में कोई अपडेट्स नहीं है। फिलहाल दोस्तों ये घटना घटी है, ये अपडेट्स दोस्तों निकल कर आ रही है। अगली खबर दोस्तों आ रही प्रोजेक्ट वीज़ा ट्रांसफ़र को लेकर। तो भाइयों एक वीज़ा को लेकर अपडेट आ रही है, project visa transfer from November twenty three third November. Government contract और project must be terminated, PM letter confirm, project completion of no further need of labour. दोस्तों एक प्रोजेक्ट वीज़ा ट्रांसफ़र को लेकर एक अपडेट्स निकल कर आ रही है कि एक नया वीज़ा है जो कि दोस्तों तीन नवंबर 2024 से ये स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों ये बता दूं आपको, work worker should be complete minimum one year, यानी वो वर्कर इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे, यानी वो वर्कर वीज़ा को ट्रांसफ़र कर पाएंगे जिनका लगभग एक साल कंप्लीट हो चुका है, और must get employ approval from transfer, जिसके लिए लगभग 350 दिनार चार्ज देना पड़ेगा ट्रांसफ़र प्रोसेस के लिए। तो भाइयों यदि आप वर्कर हो, यदि वीज़ा ट्रांसफ़र कराना चाहते हो तो आपको 350 कुवैती दिनार देना पड़ेगा। उसके साथ साथ आपका वहाँ पे रहते हुए एक साल कंप्लीट हो चुका हो तभी आप वीज़ा ट्रांसफ़र कर पाओगे। अगली जो अपडेट आ रही है, thirty percent off of on all way round trip flight from Kuwait. भाइयों कुवैत में एक बहुत ही अच्छा ऑफर निकाला गया है कुवैत में एयरवेज की तरफ से। यदि आप राउंड ट्रिप लेते हो यानी ऑल वन वे, यानी आप एक तरफ से जाते हो और एक तरफ से आते हो, तो आपको 30% की राउंड ट्रिप छूट दी जा रही है। यानी 30% एक मिसाल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे समझाना चाहता हूँ, जिस कुवैत का एयरवेज के भाड़ा 100 कुवैती दिनार है तो दोस्तों आपको 70 कुवैती दिनार ही लगेगा दो ट्रिप करने के लिए। तो यदि आप अभी ट्रैवल करना चाहते हो तो दोस्तों ट्रैवल कर सकते हो, ऑनलाइन टिकट काटना पड़ेगा। यूज़ कोड दिया हुआ है जे नाइन थ्री ज़ीरो, ये कोड का इस्तेमाल करते हो भाई तो आपको बहुत ही अच्छा सुनहरा ऑफर आपको दिया जा रहा है। अगली जो खबर आ रही है, bank begin suspending account for those who fail to provide biometric fingerprint. भाइयों मैं लग-, लगातार कुछ दिनों से आपको बता रहा था कि यदि आप लोग बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट नहीं करवाते हो तो आने वाले वक्त में आप लोगों को बैंकिंग का सुविधा नहीं मिलेगा। तो फाइनली दोस्तों खबर आ चुकी है कि जो भी लोग बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट नहीं करवा रहे हैं तो उनका बैंक अकाउंट जो है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा within the deadline for citizen, यानी जो डेडलाइन की डेट दी गई है उस डेडलाइन के मुताबिक यदि आप लोग काम नहीं करते हो तो अब आप लोगों का वहाँ पे फिंग-, आप लोगों का बैंक अकाउंट को वहाँ पे सस्पेंड कर दिया जाएगा टेम्पोररी, जब तक आप बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट नहीं करवा लेते हो। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।